राजस्थान में कांग्रेस की हार के बाद एक बार फिर से संगठन में बदलाव की चर्चाएं जोरों पर हैं। एमपी और छत्तीसगढ़ में पार्टी ने नेता प्रतिपक्ष घोषित कर दिया है, जबकि एमपी में जीतू पटवारी को कांग्रेस की कमान सौंपी है। राजस्थान में कांग्रेस पार्टी में नेता प्रतिपक्ष के आधा दर्जन दावेदार हैं। चर्चा है कि पार्टी आलाकमान इस बार कुछ नया कर सकती है, मतलब किसी एससी-एसटी विधायक को नेता प्रतिपक्ष बना सकती है, जबकि पीसीसी की कमान एक बार फिर से सचिन पायलट को सौंपे जाने की चर्चा जोरों पर है। सचिन पायलट ने 2018 में कांग्रेस को 21 से निन्यानवे सीटों पर पहुंचाया था। माना जा रहा है कि पार्टी एक बार फिर से कमान सौंप सकती है। हालांकि कांग्रेस के रणनीतिकारों को डर है कि सचिन पायलट को कमान सौंपने से गुटबाजी को बढ़ावा मिल सकता है, क्योंकि सचिन पायलट को पीसीसी चीफ रहते हुए कांग्रेस के अंदर ही अपना अलग गुट खड़ा करते हुए देखा गया है। कयास ये भी लगाए जा रहे हैं कि अलवर के पूर्व सांसद भंवर जितेंद्र सिंह को कमान सौंपी जा सकती है। राजस्थान में कांग्रेस की हार के बाद सचिन पायलट गुट के पावरफुल होने के संकेत मिले हैं। सचिन पायलट गुट के माने जाने वाले कांग्रेस विधायक अभिमन्यु पूनिया को युवक कांग्रेस का प्रदेश अध्यक्ष बनाया गया। इससे पहले गणेश घोघरा यूथ कांग्रेस के प्रदेश अध्यक्ष थे, जो कि गहलोत कैंप के माने जाते हैं। सियासी जानकारों का कहना है कि सचिन पायलट को बड़ी जिम्मेदारी देने से पार्टी आलाकमान हिचक रहा है, क्योंकि कांग्रेस के रणनीतिकारों को डर है कि सचिन पायलट कांग्रेस के अंदर अपना शक्तिशाली गुट खड़ा कर सकते हैं, जैसे महाराष्ट्र में शरद पवार ने किया था, क्योंकि महाराष्ट्र में शरद पवार के हाथ में लंबे समय तक कांग्रेस की कमान रही थी। ऐसे में कांग्रेस के रणनीतिकार पायलट पर दांव खेलने से हिचकिचा रहे हैं, लेकिन सियासी जानकारों का कहना है कि कांग्रेस के पास पायलट के अलावा बड़ा विकल्प नहीं है। अशोक गहलोत पीसीसी चीफ नहीं बनना चाहते हैं, न ही नेता प्रतिपक्ष बनना चाहते हैं। ऐसे में बड़ा नेता सचिन पायलट हैं, जो सभी जातियों को साध सकते हैं। आपको बता दें कि सचिन पायलट ने वर्ष 2020 में बगावत कर गहलोत सरकार को संकट में डाल दिया है। पायलट कैंप के विधायक गुड़गांव के मानेसर में करीब 20 दिन तक डटे रहे थे। हालांकि बाद में सचिन पायलट मान गए थे, लेकिन पूरे पांच साल तक पायलट और उनके समर्थक गहलोत सरकार को परेशानी में डालने वाले बयान देते रहे।